ना घी का झंझट है, ना भूनने का झंझट है और ना ही हलवाइयों की तरह घंटों लौकी के हलवे को बनाने का और ग्रेट करने का झंझट है। तो देखिए कितना यम्मी टेस्टी हमारा हलवा बन करके तैयार हुआ है, ग्रीन ग्रीन। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी का हलवा, जो कि बहुत टेस्टी बहुत यम्मी है। देखिए इस तरह से कच्ची लौकी ले लेंगे तो इसको हमने पील कर लिया है, यानी छील लिया है छीलन की सहायता से, और ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट हम कट कर देंगे इस तरह से। कट करने के बाद देखिए क्या करना है, हमें इसे ग्रेट नहीं करना है। और एक चीज़ का ध्यान रखें, मुलायम लौकी को ही लें। अगर लौकी का मुलायम नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसमें थोड़ा सा नेल लगा करके देख लें तो पता चल जाएगा कि ये मुलायम है या नहीं। तो ये देख सकते हैं लौकी हमने इस तरह से कट करके रख लिए। तो अब अपने डाल देंगे प्रेशर कुकर में। आप देख देख सकते हैं ना हम इसमें दूध ऐड करेंगे ना ही पानी, मगर ये एकदम से सॉफ्ट एकदम बॉयल होकर के आ जाएगी। तो देखिए हमने ले लिया है हाफ़ कटोरी चीनी। हम इसमें लगभग एक कटोरी चीनी का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने अभी हाफ़ कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा चीनी ले ली है, इसको हमने डाल दिया है और चढ़ा दिया है फ्लेम पर। तो देखिए बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें इसे दो मिनट के लिए रखना है, कुक करना है कह सकते हैं। तो दो मिनट के लिए इसको ढक कर कर रख देंगे हम मीडियम फ्लेम पर, मतलब बिल्कुल धीमी धीमी फ्लेम पर। और ये देखिए एक मिनट हो चुका है। तो लगभग लगभग हमारी जो लौकी है उसने जूस अपना छोड़ दिया है। तो आज हम लौकी के जूस से ही इसको लौकी का हलवा बनाएंगे। तो देख सकते हैं हल्का फुल्का आपको पानी दिख रहा होगा अभी, क्योंकि अभी एक मिनट हुआ है और एक मिनट और ऐसे ही बॉयल्ड होने देंगे। इससे क्या होगा ना, आपको घंटों इसको भूनना भी नहीं पड़ेगा। ये देखिए आप देख सकते हैं कितना सारा इसमें पानी निकल आया है लौकी का ही। दूध अगर डालते हैं और या फिर आप इसमें पानी डालकर बॉयल करते हैं तो क्या होगा इसमें कि बहुत सारा पानी हो जाएगा, क्योंकि लौकी का खुद का अपना पानी होता है और आप दूध और उसमें पानी डाल दें तो उससे भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उसको पकाने में, उसको भूनने में बहुत टाइम लगता है लौकी के हलवों हलवे को। तो अब क्या करेंगे, देखिए पानी काफ़ी छूट चुका था, इसको हमने बंद कर दिया है प्रेशर कुकर को। इसमें हम तीन से चार सीटियाँ लगा लेंगे ताकि हमारी जो लौकी है अच्छे से पक जाए, बॉयल्ड हो जाए। तो अभी देखिए इसमें हमें क्या करना है, तीन से चार सीटियाँ हमें लगानी है। ये देखिए एक सीटी आ चुकी है हमारी। इसी तरह से हम तीन सीटियाँ और ले लेंगे। तो कुल टोटल मिलाकर हमने चार सीटियाँ लगाई थी इस बैटर में। तो ये देखिए अब हम इसको ठंडा कर लिया है, बिल्कुल ओपन कर लेंगे। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से हमारा कुक हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल मैसी सा हो रहा है। और आप देख सकते हैं कुकर में भी कितना सारा पानी है। ये पानी नहीं है, ये हमारी जो, जो लौकी का जूस है जो वो मेल्ट हुआ है और जो चाय चीनी थी वो भी मेल्ट हो गई। तो देखिए ठंडा हो चुका था। इसको क्या करेंगे, अब इस पानी को हम पकाएंगे। देखिए अगर आपने इसमें दूध डाल दिया होता या पानी ही डाल दिया होता तो इसमें कितना सारा पानी या दूध हो जाता जिसको पकाने में लंबे समय तक लगता। ठीक है, तो ये हमने ले लिया हाफ लीटर दूध, जो हमारा फुल फैट दूध है। तो इसको अब हम पका लेंगे अच्छे से, इसको गाढ़ा कर लेंगे।
इसकी रबड़ी जैसी बना लेंगे। अगर आपके पास मावा होगा तो आपका बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, पाँच मिनट में लौकी का हलवा तैयार हो जाएगा। आप किसी भी व्रत में बनाएं, भोग प्रसाद में बनाएं, बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी लगता है। तो देख सकते हैं लौकी भी हमारी लगभग सूख चुकी है, ये देख सकते हैं इस तरह से। तो इसका पानी लगभग छूट सूख गया है, क्योंकि पानी कम था तो पाँच मिनट लगा। अब इसे हम ले लेंगे पोटैटो मैशर, उससे इसे मैश कर देंगे अच्छे से। तो देखिए मैश ही हो गया एकदम अच्छे से मैश हो गया है। तो चलिए अब इसको हम और थोड़ा पकाते हैं, क्योंकि पानी देखिए हमने मैश करने पर इसका जूस और थोड़ा सा निकल आया था, वो भी हम सुखा लेंगे। तो ये देखिए पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हम ग्रीन फूड कलर, थोड़ा सा दो से तीन पिंच आप देख सकते हैं। इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि अभी लौकी में इतना जूस तो है ही है कि ये हमारा अच्छे से हो जाए। तो देखिए मिक्स हो चुका है और ये देखिए हमारा इधर रबड़ी भी बनकर तैयार हो गई है। मावा अगर आपके पास रखा है तो आप वो भी मिक्स कर सकते हैं, बस कुछ झंझट नहीं पड़ेगा। मावे को भून लें और उसमें जो हमारा जो लौकी का हलवा बनकर रखा है बस उसमें मिक्स कर लें। जो देखिए इसमें मिक्स कर देंगे हम। प्रोसेस सेम रहेगा अगर आप मावा ले लेते हैं, और अगर मावा नहीं ऐड करना चाहते तो आप मलाई से भी ये प्रोसेस कर सकते हो। देखिए अभी कितना ज़्यादा डार्क लग रहा था ग्रीन हलवे का कलर, और अब देखिए इसमें रबड़ी मलाई पड़ने से कैसा हल्का कलर हो गया। तो बस इसी तरह से हम अच्छे से प्रेस करते हुए पका लेंगे और इसको हलवे की कंसिस्टेंसी में ले करके आएंगे। देखिए अभी भी थोड़ा सा जूसी लग रहा है। और एक चीज़, इसको बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी बनाने के लिए इसमें दो ट्रिक और हम बताएंगे जो आप आगे देखेंगे, तो स्किप मत करिएगा। ये देखिए इसमें ड्राई फ्रूट डाल दिए, आपको जो ड्राई फ्रूट डालने हो आप वो डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी लगेगा। और अब देखिए ये काफ़ी ड्राई हो चुका है, तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा घी, जिससे क्या होगा ये थोड़ा सा साइनी साइनी दिखने लगेगा। देखिए आप इसका कलर देख सकते हैं बिल्कुल बदल गया है। तो इसी तरह से साइनी लगेगा। अब हमें इसको थोड़ा सा जूसी भी बनाना है, तो इसमें हम डाल देंगे ये देखिए दो स्पून के करीब चीनी ऊपर से। ये क्या होगा ना, हमारे हलवे को मिक्स करेंगे तो ये इसमें मेल्ट होगी, तो ये क्या होगा जूसी बनकर तैयार होगा, जिससे लगेगा कि हमारे इसमें जूस पड़ा हुआ है। तो आप कलर भी देख सकते हैं एकदम चेंज हो गया है चीनी और घी पड़ने से, एकदम साइन वाला बन गया है हलवा, ग्लॉसी सा चमक आ गई है। तो चलिए सर्व करते हैं। तो ये देखिएगा गाइस कितना यम्मी और कितना टेस्टी लग रहा होगा सर्व करने से। आ रहा है ना मुंह में पानी, एकदम यम्मी टेस्टी। दस मिनट में बना करके तैयार करिए। अगर आप मलाई और मावा बनाते हैं तो दस मिनट में तैयार होगा, और अगर आपके पास मलाई मावा या कुछ रखा हुआ है तो आप पाँच मिनट में बना करके तैयार करेंगे। तो ये हमारे बच्चों को बहुत पसंद आया। तो अगर आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट रेसिपी के साथ।